चलिए अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। आज बात करेंगे क्रिकेट जगत की। आज जो है हिंदुस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो है इंदौर में दूसरा मुकाबला खेला जाएगा खेला जाएगा। आपको पता है कि इस वक्त जो है ऑस्ट्रेलिया का दौरा है, टीम इंडिया का, टीम इंडिया के साथ लगातार तीन मैचों की सीरीज खेली जा रही है, जिसमें जो आज दूसरा मैच खेला जाएगा। ये मैच जो है भारतीय समय अनुसार दोपहर डेढ़ बजे के आसपास ये मैच शुरू होगा, जिसमें जो है आ, कोशिश की जाएगी कि जीत के इरादे से, सीरीज जीत के इरादे से टीम इंडिया उतरे, क्योंकि इससे पिछला वाला मैच जो था, जो कि मोहाली में खेला गया था, उसमें टीम इंडिया ने पाँच विकेट से जो है वो जीत हासिल कर ली थी। उसके बाद आज कोशिश करेगी टीम इंडिया कि आज अगर इंदौर का मैच जीत लेते हैं तो इसी के साथ जो सीरीज को सील कर लेंगे, यानी कि सीरीज जो है वो जीत जाएंगे। कोशिश करेगी टीम इंडिया कि आज ही जो है वो सीरीज पर फतह भी हासिल कर ले, क्योंकि जब से टीम इंडिया ने एशिया कप जीता है उसके बाद से ही टीम का मनोबल जो है बहुत ज़्यादा हाई है, बहुत ज़्यादा गदगद है वो, और चाहती है टीम इंडिया कि आज जो है वो सीरीज को सील करके ये बता दिया जाए कि हम क्यों आखिर नंबर वन है, कैसे नंबर वन पर हम काबिज हैं। इससे पहले आ, सीनियर खिलाड़ियों को भी कहीं ना कहीं सीरीज पर आराम दिया गया है। रोहित शर्मा, विराट कोहली और हार्दिक पांड्या कहीं ना कहीं आज के मैच में नहीं खेलते नजर आएंगे, लेकिन वो तीसरे मैच में खेलेंगे जो कि राजकोट में खेला जाएगा। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी सो, सोहन नेगी है, जो कि बताएंगे। जी सोहन, आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा मुकाबला।
मैं जी तो पहले मैच डेढ़ बजे शुरू होगा और ये जो है ये मैच भारत सीरीज पे कब्जा करने के लिए मैदान पे उतरेगी। देखा होगा हमने पिछले मैच में भी देखा जिस तरीके से भारतीय टीम पूरी फॉर्म में दिखी टीम, और शार्दुल ठाकुर को छोड़ दिया जाए तो सभी सभी खिलाड़ी फॉर्म में दिखे। आप ऋतु ऋतुराज गायकवाड़ को देख लीजिए, शुभम गिल,
बिल्कुल, ऋतुराज गायकवाड़ और जिस तरीके से सूर्य कुमार यादव ने शानदार खेल दिखाया।
हाँ जी, तो फिर मैं आप, आपने बॉलर में भी बॉलिंग में भी देखा होगा समी, तमाम जित, जितने प्लेयर भारत के थे तो सबने अच्छा प्रदर्शन किया और उम्मीद है कि आज भी भारत जीत के साथ सीरीज पे कब्जा करेगा।
ठीक, बिल्कुल। तो ये थे सोहन जो कि बता रहे थे कि आज भी उम्मीद है कि जिस तरीके से सामी ने अपना पंजा खोला था, पांच विकेट झटके थे, और सूर्य कुमार यादव जिनकी चमक अब कही जा रही थी कि वनडे क्रिकेट में थोड़ी धीमी पड़ रही है, उनकी रोशनी थोड़ी कम हो रही है, लेकिन उन्होंने पिछले मुकाबले में अर्धशतक जड़ के बता दिया कि सूर्य की रोशनी जो है कभी भी कम नहीं हो सकती। हो सकता है कि सूर्य की रोशनी थोड़ी देर के लिए बादल में छिप सकती है, लेकिन उसकी रोशनी अभी खत्म होने वाली नहीं है। वहीं अगर बात करें तो इस सीरीज में जो है कहीं ना कहीं सीनियर खिलाड़ियों को आराम दिया गया है, जिस पर भी कहीं ना कहीं बीसीसीआई पर और कप्तान पर सवाल उठे थे। केएल राहुल पर बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पूछा गया था कि जब विराट कोहली फॉर्म में है तो आखिर क्यों उन्हें आराम दिया जा रहा है, तो उस पर केएल राहुल जो कि इस वक्त फिलहाल कप्तान हैं, उन्होंने कहा था कि अभी जो है ये हमने विचार विमर्श किया है, हम चाहते हैं कि रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या और विराट कोहली तरोताजा रहे वर्ल्ड कप के लिए, चूंकि पाँच अक्टूबर से वो विश्व कप खेला जाना है, उस वक्त जो है वो तरोताजा रहे, हम चाहते हैं कि उन्हें मौके उस वक्त ज़्यादा मिले। वो चाहते हैं कि चूंकि इस बार इंडिया में वर्ल्ड कप होना है और हिंदुस्तान चाहता है कि जिस तरीके से 2011 में इतिहास रचा गया था उसी तरीके से इतिहास रच के इस बार विश्व कप पर जो है वो कब्जा करना चाहती है टीम इंडिया और बिल्कुल उसकी प्रबल दावेदार भी है। हिंदुस्तान हो, ऑस्ट्रेलिया हो, इंग्लैंड हो, ऐसी साउथ अफ्रीका हो, पाकिस्तान हो, न्यूजीलैंड हो, ऐसे कई टीमें हैं जो इस बार अपना दावेदार अपनी दावेदारी जो वो बहुत ज़्यादा मजबूत कर रही है। खैर, अब देखना होगा कि आने वाले वक्त में आज, हालांकि ये भी आपको बता दें एक बार कि आज इंदौर में जो वो मौसम साफ रहेगा। बताया जा रहा है कि अगर मैच अगर बारिश होती भी है तो पाँच बजे से आठ बजे के बीच बारिश की संभावना है। हो सकता है कि तब तक कि एक इनिंग खत्म भी हो जाए। खैर, ये तो देखने वाली बात बात होगी कि आखिर बारिश होती है या नहीं होती है, लेकिन फिलहाल यही है कि आज भारत और ऑस्ट्रेलिया जो है वो इंदौर में आपस में भिड़ेंगी, जहां पे टीम इंडिया सीरीज जीत के इरादे से उतरेगी। फिलहाल ब्रेकिंग में और बड़ी खबरों में इतना ही। हम आपसे फिर रूबरू होंगे कल इसी वक्त। तब तक के लिए शुक्रिया।